हेलो फ्रेंद्स हीम लेडिश टेलर में आपका स्वागत है जिसमें 18 कली है तो फ्रेंड्स यह मेंने कबड़ा लिया है और इसको तीन लेयर में जमा लिया है और इसकी लंबाई मैंने 22 सिंच रखिये आप अपने अकोडिंग इसकी लंबाई रख सकते हैं कि तो फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है कि इसको इस तरह से फोल्ड करना है और फोल्ड करके और हमें इनकी साइड की कटिंग कर लेनी है इनकी साइड की कटिंग करके अब इन्हें हमें इस तरह से बिछाना है एक के उपर एक जमा देना है कि डिजाइन का ध्यान रखें कि हमें डिजाइन तिनों की एक की साइड में रखनी है और इन्हें हमें इस तरह से में वाफिस फॉल्ड कर देना है और इसे हमें इस तरह से घुमा के और हमें और कि साइड की कटिंग कर लेनी है इसी तरह से मैं दूसरी वाली साइड की भी कटिंग कर लेनी है तो फ्रेंड्स अब हमें एक के उपर एक हिसे वह हमें बराबर जमा लेने हैं कि यहां पर हमें 3.5 इंच का निसान लगाना है और इधर भी हमें 3.5 इंच का निसान लगाना है अब यहां पर हमें इस तरह से इंची टेप लगा के यहां पर इस तरह से निसान लगा देने हैं और स्केल की एल्प से हमें इनको सिधा कर लेना है अब इसे इस तरह से हमें जमा के और हमें इसकी कटिंग कर लेनी है कटिंग हो रही है जब तक आप वीडियो को लाइक करें क्योंकि हम वीडियो देखने के बाद में लाइक करना बूल जाते हैं अब हम इनकी सिलाई करेंगे फ्रेंड्स इसको हमें इस तरह से रखना है और यहां से हमें एक कली सीधी और उसके उपर दूसरी वाली कली उल्टी इस तरह से हमें इसकी सिलाई करनी है यहां से हमें पका करके और इसकी बराबर सिलाई कर देनी है इसके साइड की पटी होती है उससे थोड़ा सा इधर की साइड में हमें सिलाई करनी है तो यह कली जुड़ गई है और इसके बाद में हमें इसी तरह एक के उपर एक कली आगे से आगे जोड़ते जाना है तो फ्रेंड्स आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल में जाके आप और भी अच्छी अच्छी वीडियो देख सकते हैं मैंने इस चैनल पर बहुत अच्छी अ मेरना है विल्कुल फिनिसिंग से है इसी तरह से मैं एक के बाद में एक कली को जोड़ते जाना है तो फ्रेंड्स यह देखिए हमारे लेंगा सिलकर तयार हो गया है कितना सुन्दर और कितना अच्छा लग रहा है थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो